Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं संजीता। आज मैं आपके साथ एक और नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूं, वो है लौकी के भरते भरता। और जो है आप बैंगन के भरता और आलू का भरता, ये सब सुने होंगे, खाए होंगे। और ये जिस जिसको लौकी पसंद नहीं है, ये एक बार बना के खाइए और कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए देखते हैं। इसके लिए मैं मीडियम साइज़ का लौकी ली हूँ। इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और इसे क्या करना है, बाफ देंगे, मतलब स्टीम करेंगे, बॉईल नहीं करना है। बॉईल करने से ज़्यादा पानी हो जाता है लौकी में, अच्छा नहीं लगेगा। और इसके लिए बड़ा सा बाउल लेंगे, थोड़ा सा पानी लेके ऊपर स्टीमर जो है कुछ छन्नी के जैसे ऐसे रख के ऊपर में लौकी को रख लेंगे और एक मतलब एक प्लेट ढक लेंगे। इसे 10 मिनट पकाने के बाद चेक कर लेंगे हुआ कि नहीं। और होने के बाद थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे ब्लेंडर के जार में ब्लेंड कर लेंगे, फाइन पेस्ट बना लेंगे। और ये बन चुका है देखिए। और तड़का लगाने के लिए हमें चाहिए दो तीन मीडियम साइज़ का प्याज और दो टमाटर, और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। जीरा और सरसों के दाने, ग्रीन चिली को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, कड़ी पत्ता थोड़ा सा और चना दाल थोड़ा सा। और इसके लिए एक बाउल में मैं हाफ चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और आधा चम्मच के ऊपर आधा चम्मच लगभग गरम मसाला डाल के अच्छी तरह मिला लेंगे। इस भरते को थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे। चलिए, और एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे और उसके बाद सरसों के दाने और जीरा उसमें डालेंगे और वो थोड़ा सा चटकने के बाद उसमें हरी मिर्च और चने के दाल और कड़ी पत्ता एक साथ ही डाल लेंगे। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद इसमें देखिए, इसमें प्याज डालेंगे। उसके बाद इसे अच्छी तरह सौते कर लेंगे। ये भरता कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइए और घर में ट्राई करके ज़रूर देखिए। और देखिए, इसे थोड़ा सा मसालेदार चटपटा बनाए बनाएंगे तो अच्छा लगेगा, टेस्ट अच्छा रहता है। और इसके बाद जो प्याज होने के बाद टमाटर को डालेंगे। टमाटर गलने के लिए थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और थोड़ा सा इसे अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे और इसमें जो हल्दी, लाल मिर्च, नमक, मसाला मतलब मसाला पाउडर जो है, गरम मसाला पाउडर, उसमें डाल के अच्छी तरह पकने देना है। देखिए ये पक चुका है और इसमें अभी क्या करना है, जिनको लौकी खाना पसंद नहीं है ये एक बार तो ज़रूर ट्राई करके देखिए कैसा लगा। और इसमें क्या करना है, अभी जो लौकी के पेस्ट बनाए थे उससे डाल लेंगे इस तड़के में और इसे अच्छी तरह अभी पकाएंगे जब तक थोड़ा सा मोटा ना हो जाए। चलिए इसे पकाते हैं। लौकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है और इसे देखिए ये मोटा हो चुका है, मतलब पानी सूख गया है और ये बन चुका है आपका लौकी का भरता। और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के बाद आप रोटी के साथ, चपाती के साथ और चीले के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। ये बहुत अच्छा टेस्टी रहता है और ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट में बताइए। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब में और फेसबुक पेज में फॉलो कीजिए। जो आप पहले से कर चुके हैं दोबारा नहीं करना पड़ेगा। और thank you so much for watching.